तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका एक बार फिर से हमारे YouTube channel WRESTLING KIDA में। तो भाई डब्ल्यू डब्ल्यू रेसलमेनिया के लिए फैंस बहुत ज्यादा उत्साहित हैं और इस शो के लिए लगभग सभी मैचों का ऐलान भी हो गया है और डब्ल्यू डब्ल्यू ने इस इवेंट को बढ़िया बनाने के लिए पूरी तैयारी भी कर ली है। लेकिन भाई शो में होने वाले कुछ मैचों पर फैंस की मुख्य रूप से नजर भी है और डब्ल्यू डब्ल्यू रेसलमेनिया जैसे बड़े प्रीमियम लाइव इवेंट में लड़ना एक बड़ी बात है। तो ऐसे में कई सुपरस्टार्स सिर्फ कुछ मिनट्स के मैच का हिस्सा बनकर ही खुश हो जाते हैं, तो दूसरी ओर कुछ रेसलर्स के मुकाबले थोड़े लंबे चलते हैं। तो भाई इस वीडियो में हम RWRESTLEMANIA XL में होने वाले दो मैचों के बारे में बात करेंगे जो कि लंबे, लंबे चल सकते हैं और दो जो जल्दी खत्म हो सकते हैं। तो नंबर टू, डब्ल्यू डब्ल्यू RWRESTLEMANIA XL में मैच जल्दी खत्म हो सकता है। The prize fighter, the prize versus final testament. भाई द प्राइड और फाइनल टेस्टमेंट के बीच RWRESTLEMANIA XL की नाइट टू में six man tag team match होने वाला है और असल में ये फिलाडेल्फिया स्ट्रीट फाइट मुकाबला होगा और इसी के चलते यहां जबरदस्त बवाल मच सकता है और इन सभी सुपरस्टार्स के बीच काफी फास्ट फेस एक्शन देखने को मिल सकता है। और भाई पिछले साल जिस तरह टैग टीम शोकेस मैच ने, ने कम टाइम में काफी प्रभावित किया था, तो उसी तरह से कैरियन क्रॉस और एओपी मिलकर बॉबी लेस्ली और स्ट्रीट प्रॉफिट्स के खिलाफ रोमांचक मैच दे सकते हैं। तो यह, यह अन्य सभी मैचों की तुलना में सबसे छोटा भी रह सकता है। नंबर टू, डब्ल्यू डब्ल्यू RWRESTLEMANIA XL में मैच लंबा चल सकता है। Rhea Ripley versus Becky Lynch. भाई रिया रिप्ली और बेकी लिंच के बीच RWRESTLEMANIA XL की नाइट वन में विमेंस वर्ल्ड चैंपियनशिप के लिए मैच देखने को मिलेगा और इस मुकाबले के लिए फैंस का उत्साहित, उत्साह अलग ही लेवल पर है। और बेकी लिंच और रिया रिप्ली दोनों ही अपनी इंडिंग स्किल्स के कारण काफी चर्चा का विषय रहती हैं। तो इसके साथ ही उन्हें कंपनी की सबसे टफ सुपरस्टार्स में से गिना जाता है। तो भाई रेसलमेनिया जैसे बड़े शो के दौरान रिया रिप्ली और बेकी लिंच जरूर जल्दी हार नहीं मानेंगी और वो मुकाबले के द्वारा एक दूसरे के फिनिशर्स पर किक आउट करके सभी को चौंका सकती हैं। तो ऐसे में दोनों का मैच जरूर लंबा चल सकता है और पिछले साल शार्लेट फ्लेयर और रिया रिप्ली का मैच भी काफी लंबा था।
और दोनों ने फैंस के, फैंस को काफ़ी ज़्यादा प्रभावित किया था। तो उसी तरह बेकी लिंच और रिया रिप्ली के बीच कड़ी टक्कर ज़रूर हमें देखने को मिल सकती है। Number one W W WrestleMania XL में मैच छोटा रह सकता है। जेड कारगिल, बियंका ब्लेयर और नियोमी वर्सेस डैमेज कंट्रोल। तो भाई डब्ल्यू डब्ल्यू WrestleMania XL की नाइट वन में जेड कारगिल रिंग में नज़र आएँगी और वो इसके पहले आखिरी बार रॉयल रंबल 2024 में एक्शन में दिखी थी। और बियंका ब्लेयर, नियोमी और जेड कारगिल का सामना डैमेज कंट्रोल की डकोटा काई और कायरी सेन और ओस्का से होना, होने वाला है। तो मैच में जेड कारगिल ने नियोमी और बियंका जैसी ताकतवर सुपरस्टार्स हैं। तो ऐसे में उनका डैमेज कंट्रोल के खिलाफ मैच में डोमिनेट करना संभावित बात है। और यह WrestleMania XL के सबसे छोटे मैचों में से एक हो सकता है, क्योंकि जेड संभावित तौर पर अपनी ज़बरदस्त ताकत का इस्तेमाल करके डैमेज कंट्रोल की हालत खराब करते हुए टीम को जल्दी जीत दिला सकती है। इससे कारगिल का प्रभाव भी बढ़ेगा। Number one W W WrestleMania XL में मैच लंबा चल सकता है Roman Reigns versus Cody Rhodes और यह सबसे ज़्यादा फेवरेट मैच होने वाला है। तो भाई डब्ल्यू डब्ल्यू WrestleMania XL की नाइट टू के मैन इवेंट मैच पर सभी की नज़रें टिकी हुई हैं और रोमन रेंस अपनी undisputed W W universal championship को कोडी रोड्स के खिलाफ दांव पर लगाएँगे। और दोनों के बीच पिछले साल WrestleMania में हुआ था मैच, हुआ मैच लंबा चला था और इस साल भी ऐसा ही कुछ हो सकता है। और काफ़ी ज़्यादा संभावना है कि नाइट टू का main event blood line rules शर्त के साथ देखने को मिलेगा और ऐसे में मुकाबला और भी लंबा चल सकता है। और यह WrestleMania XL premium live event का सबसे लंबा मैच भी रह सकता है। तो भाई ये थे दो मैच जो सबसे ज़्यादा लंबे चल सकते हैं WrestleMania फोर्टी के दौरान और दो मैच जो सबसे छोटे हमें देखने को मिल सकते हैं। तो भाई आपका इस बारे में क्या ओपिनियन है आप मुझे कमेंट करके बताइए। साथ ही साथ भाई वीडियो को लाइक भी कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ऐसी अपडेटिव वीडियो मैं अक्सर आपके लिए लेके आता रहता हूं। तो भाई चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना। बाकी मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए लेता हूं अलविदा, बाय बाय।